इसरो ने 15 फरवरी को 100 से अधिक नैनो और माइक्रो सैटेलाइट्स छोड़े थे। इनमें से डोब्स नाम के अट्ठासी सैटेलाइट्स सैन फ्रांसिस्को की एक स्टार्टअप प्लेनेट के हैं। इसरो की 104 सैटेलाइट लॉन्च करने की ऐतिहासिक उपलब्धि की दुनिया भर में चर्चा है, लेकिन इस उपलब्धि पर अब सवाल उठ रहे हैं। इसरो के पूर्व चेयरमैन जी माधवन नायर का मानना है कि इस अभियान से नुकसान भी हो सकता है। चंद्रयान मिशन लॉन्च करने वाले इसरो के पूर्व चेयरमैन जी माधवन नायर का मानना है कि पीएसएलवी का नए मिशन अंतरिक्ष में उसके ही सैटेलाइट के लिए खतरनाक हो सकता है। नायर कुछ संभावित खतरों के बारे में भी आगाह करते हैं। नायर कहते हैं, मैं थोड़ा चिंतित हूं क्योंकि जिस स्थान पर इन्हें स्थापित किया गया है, यह वही स्थान है जहां हमारे भू अवलोकन उपग्रह हैं या होंगे। नायर के मुताबिक नैनो सैटेलाइट्स की लाइफ बहुत ही कम होती है, जिसके बाद वे कचरा बन जाते हैं और अंतरिक्ष में उसी कक्षा में घूमते रहते हैं। एक ही जगह पर होने के कारण इनका इसरो के कई एक्टिव सैटेलाइट से टकराने का खतरा बना रहता है। नायर कहते हैं कि भविष्य में इन नैनो सैटेलाइट्स में से किसी के भी मलबे और किसी अन्य देश के एक्टिव सैटेलाइट्स से टकराने की स्थिति में भारत को इसकी भरपाई करनी पड़ेगी। वे कहते हैं कि इसलिए मैं नहीं जानता कि हमें ऐसा करना चाहिए या नहीं। नायर अंतरिक्ष दायित्व संकल्प का जिक्र करते हुए कहते हैं कि ये उन्नीस सौ बहत्तर में प्रभावी हुआ था। इसके तहत सैटेलाइट छोड़ने वाले देशों को अपने क्षेत्र से छोड़े गए उपग्रहों की अंतर्राष्ट्रीय जिम्मेदारी लेनी होगी, चाहे वह उपग्रह किसी भी देश का हो। नायर कहते हैं कि कम समय तक उपयोगी रहने वाले नैनो सैटेलाइट्स को अगर लॉन्च किया जाए तो उन्हें निचली कक्षाओं में ही स्थापित किया जाना चाहिए। पृथ्वी की निचली कक्षाओं में पैदा हुआ कोई भी कचरा वायुमंडलीय प्रभाव से धरती पर आ जाएगा और काम कर रहे उपग्रहों के लिए कोई खतरा नहीं बनेगा। नायर कहते हैं, छोटे और नैनो सैटेलाइट के लिए एक ऑर्बिट में निर्धारित करने के इस मुद्दे को बाहरी अंतरिक्ष के शांतिपूर्ण उपयोग से जुड़ी यूएनए की समिति में उठाया जाना चाहिए। साल 2014 में इंटरनेशनल स्पेस सेंटर को स्पेस में मौजूद मलबे के खतरनाक टुकड़ों से बचने के लिए तीन बार अपने स्थान से हटना पड़ा था। एक्सपर्ट्स का भी मानना है कि सैटेलाइट ड्रोन्स की तरह ही आम लोगों की पहुंच में आते जा रहे हैं। अमेरिकन नेशनल साइंस एकेडमी की एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक सैटेलाइट को कक्षाओं में स्थापित करने के खर्च में कमी आने के कारण स्पेस में टकराव का खतरा बढ़ेगा।